दो जून 1984 नू जिस तरह के पिशले हिस्से देविच दस्या जा चुका है के कई तरह दियां कूटनी तक कटना वावाप पर चुकी हैं सन। अकाली लीडर्शिप दे वलू श्रोमणी गुर्द्वरा प्रबंद कमेटी दे परदान। गुर्चर्ण सिंग् टोड़ा ने इंद्रा गांदी दे नाम एक चिठी लिखी जेस देविच दस्या गया के अकाली दल्दा नाम विलवर्तन अंदौलन दा चिड़ा प्रोग्रम है और आदने कीता जावेगा। दूसरे बनने तरमजुद मोर्चे दे डिक्टेटर हर्चन सिंग् लॉंगोवाल ने प्रेस रिपोर्टरां दे नलगाल कर देयां किया के जेडियां एक जूननू हर मंदर साब और परकर्मा दे विच गोलियां लगियां हन उनना दे निशान संभाल के रखे जानगे क्यों पत्तर कारां दे नाल अपनी मिलनी दे विच बड़ा सपष्ट कर दता के सरकार दे वल्लों हमला कीता जावेगा ते असी इत्य जूज के शहारता प्रापत करांगे सो दो जून नो इस सारी अकटनावा बापर चुकी यां सी बेशक के दो जून नो कोई जादा गोला बारी नहीं होई पर फिर वी सी आर पी अफ दे बीएस एफ दियां चौंकियां दे विच एक खास तरांदी सरगर्मी वखाई जित्ती जान दी रही ओ एसी पेप पंजाब दे विच पहुंच चुकी फौज दे वलो मोर्चयां दे विच तब्दीली किती जा रही सी दरबार साब दे आले दो आले दियां उच्छयां इमारतां उपर जड़े सी आर पी एफ दे बीएस एफ दे वलो मोर्चय बनाए होई सन उन्हा दे विच कर्फ्यू लगा रिता गया बेशक के स्वेरे कोज समय नौ तो ग्यारां वजे तक कर्फ्यू दे विच टेल दिती गई ओस टेल दे दौरान सिरीहर मंदर साब दे विच होर भी संक्ताम देरे गिंती विच आ गईयां क्योंके किसे नों भी खद्शा नहीं सी कि पार्ती नौनी कारवय की तीजावेगी तेन जून नीसो चरासी नू शहीद्दां दे सर्ताच गुरु अर्जन साब्दा शहीद्दी दे हाडा सी ओस करके भी एस पावन स्थान दे उपर संक्तां दी आमद भौ सी दूसरा तरमजुद मोर्चे दे विच गृफ्तारी देण दे वास्ते पिंडां दे विच्छों जठ्यां दे रूपच लोग आई होए सां ते तीसरा तरमजुद मोर्चे दे प्रबंद कांद दे वल्लों तेन जून नू अपना अगला पालसी प्रोग्रम पाव के सरकार दे नाल ना मिल वर्तन अंदौलन दा अलान करना सी जिस करके संक्ता दी गिंती होर भी जाता सी और पारती हुकूमत देवनों इस दिन पहिलना कर्फियू लुगा रिता गया फिर स्विरे नौ तो ग्यारा वजे तक कर्फियू दे विच टेल दिती गई अते उस्तों बाद फ हर बीर सिंग पावर नौ लेके सिरी दरवार साब दाखल होया सब तो पहिला उस ने हर चर्ण सिंग लौंगोवाल और गुर्चर्ण सिंग टोड़ा देनाल मुलाकात कीती उनना दी राय जानन तो बाद क्योंके दो जून नौ अकाल तक साब दे जतेदार ग्यानी करपाल स सिंग ने मी अकाल तक साब दे वन्लों एह हुकम नामा जारी कार देता सी के नीम फौजी दला ने हर मंदर साब दे उपर जड़ा हमला कीता है ओ सिखां दे इस ता आर्मकस्तान दे उपर एक बहुत ही कनोना कर्म है ते सिखां वन्लों इनना दा जवाब देता जावेगा अ ओस्वेले कमरे दे विच संत जर्नैल सिंग तो अलावा पाई रिश्पाग सिंग पीए पाई अमरीक सिंग हरमिंदर सिंग संदू जर्नल श्वेक सिंग ते कुछ संत जर्नैल सिंग हुनां दे होर नेडले साथी संग संतजर्नैल सिंग हुनां दे नालजडी सुबाश कर पेकड दी गल बात हुई वो बेशक बहुत विस्थार देविच बहुत सारी किताब्बां देविच मिल दी है पर एक गल्र बड़ी ऐएं सी के संत जर्नैल सिंग खालसय पेंड रह वाल्या एक स्वाल दे जवाब देविच सुबाश कर पेकरनू क्या कि कल तों फाउज अपनी कारवाई शुरू कर देवेगी और हरमंदर साभी नहीं बलके अमरे सार जिला गुर्दास पूरते फुरोज पूरते कई गुर्दवारयां दे उपर कारवाई कीती जावेगी इत्वासी ओस नीतिवान जर्नैल दी तीखन बुद्दी दा अंदाजा लगा सकते हैं ए सारा कटना करम हरमंदर साभ दे अंदर वाप पर रहा सी दूसरे पास से चंदी मंदर जड़ा के चंदी गड़दे कोल फौई दा हेड़ कौटर है उत्थे कुल्दीब ब्राड पहुंच चुक्के है सी कुल्दीब ब्राड दी उत्थे मुलाकात के सुन्दर जीते नाल हुई जड़ा पश्मी कमांड़ा मुखी सी और उत्थे उसमू सारी गाल समझाई गई के अगली कारवाई केस तरह देनाल करनी है इन्ना हुकमानों लेके कुल्दीब ब्राड अमरे सर पहुंच या और अमरे सर दी एक फौजी ड्वीजन दे विच एक हेड़ कौटर स्थापत कीता गया हरमंदर साब दा एक बहुत वड़ा कंप्लेक्स दा नक्षा त्यार करके उस दे उपर फौजी अफसरा नू जानकारी दिती गई के केस तरीके देनाल ए जड़ी कारवाई है ए अमल दे विच लियांदी जावेगी पाव के एक जूननू जेडियां त्यारियां फौज दे वल्क ितीयां जा रही असी संत्हें श्बीक सिंह भी बञ तões बादी पंदना वाले टे उनना और साथिआनू इस दोबवालीी पनत पता सी। एनम जून दे हाडा जी स्वेले पत्रकार संत जर्न swallow सिंग नहीं बैठ सिर्प पत्रकार ने गोल जर्नर शबयक सिंग भी बैठ सिर्प जोदो पत्रकारानर ने कोई अधर्शी निति होगी के संथ Learn सिंग ने सिंग वाली कित था आएँ ते ओस्वेले पत्तरकार ने एक बड़ा एहम स्वाल जन्रल शबेक सिंग नो पुछया के तुसी पार्ती फौज नो छड़ के सिक स्यासत दे विच क्यों आयो ते जन्रल शबेक सिंग ना ने हाजर जवाब इदे नार एक या के जेकर जन्रल शबेरो सिवा मुक्त होन तो बाद कांगरस दे विच जा सकता है ते की मैं सिक स्यासत दे विच नहीं आ सकता जदो उन्हा ने अगलेरे प्रोग्राम दे बारे पुछया ता जन्रल शबेक सिंग ने एह जवाब दिता के पहिला मैं लंबा समा देश दी सेवा कीती अपना आपास मर्पत कीता ते होन कौम दे वास्ते मैं अपना आपा निशावर कर दे माना एगल जिकर जोख है के जन्रल शबेक सिंग दा जिकरसी परवारक पछुकड वेखिये मार्याइद क्लीतर फाषफ स्गाहर राईद दे समय एक बाबा हरद्याल जी हुय ने जिन्ना ने खंडेबाटए दि पाहुल लई ते उनना दा नाम हरद्याल सिंग थखास्ते विच मिल दा हुआ-ँनन दा पुत्त्र सरदार हरा सिंग दे मेचै सरदार हरा सिंग्ग दे दो पुत्तर शन सरदार जगष सिंग וण सरदार महताब सिंमीरां कोट्व तोई नंने जिन्नाने हर मंदरसाब दी जियाम का त सन्वाले मशा रंग्र Helen दा सिर आपणे साथ स्युख सिंग माड़ी कंभो के सब्सक्राइब वड़ के निज्ये दे भड़ टांके बिका नेर लेके गए समू महताब सिंग मीरा कोट दा बेटा राय सिंग सी और राय सिंग दा बेटा सरदार रतंशिंघ पंगो परवारिक कुरसि नामें दे विच होर भी पर आने, पर असी एत्थों तागी सीम्त रहाँ गा सरदार रत्तन सिंग पंगू दे, दो बेटे संग सरदार गुर्मक सिंग और सरदार सार्मक सिंग। सरदार गुर्मक सिंग दे अगो फिर दो बेटे संग सरदार लाल सिंग ते सरदार नांद सिंग। ते सरदार नांद सिंग दा जड़ा प्रवार सी उ अम्रस सर जले दे पेंड ख्याले विखे आके वस्या एस करके एस पेंड नू ख्याला नांद सिंग वाला वी क्या जंदा सी उनना दे अगों चार बेटे सन जिनना दे विचों सरदार पगवान सिंग सन ते सरदार पगवान सिंग दे अगों चार बच्चे ने तिन बेटे और एक बेटी और एनना दे विचों सब तो वड़े जर्नल शबीक सिंग सन सो मेरा कैंट तो पाव ए है के जर्णल शबेक सिंग दा सबंद जिड़ा है ओस परवार दे नाल सी जिस परवार ने अठारमी सदी दे विच हर्मंदर साब दी कोई बेदवी दा बदला मस्य रंगड़ दा सिर्वाड के लिया से जितों तक कल दी बराड़ दा सबंद है ओ अपनी कताब अपरेशन ब्लू स्टार दे विच खोद मनदा है के जेस वेले उन्नी सो पंजाद दे विच मैं मिल्टरी अकैडमी दे विच वद्यार थी सी ओस वे पाकिस्तान दी फोज ने सब तो वड़ा आतम समर्पन जगजी सिंग अरोड़ा दे सामने कीता उस दे पिछे सरदार शबेक संग दे बहुत वड़ी पूम का सी ते एश ही समग tread देविच जेड़ा कंपूमकान वाए रहे स्य केक्डिव इन कितार दे लोड़ा दे विच यूंड ने खुद अपनी कताब दे जिकर कीता है कि शुबेक सिंग मेरा दून अकैडमी दे विच उस्ताद सी ते उस्तो बाद उस दी मुलाकात बंगलादेश दे विच होई ते तिजी मुलाकात होण एस हिंद पंजाब दे जंग दे विच होणी सी कुल्दीब ब्राड जो अम्रे सर पहुंचिया ता एस ने हर्मंदर सारा खाका त्यार करके अम्रे सर एड्मिस्टेशन देना संजा कीता ता ओस वेले इस ने क्या कि जो नों फोजा हमला कर दियाने जहां फिर असी कारवाई करांगे तब ओस्वेले पिंड्रावाला अपने आप ही हाथ खड़े करके बार आजावेगा एड्मिस्टेशन दे अफसरां दे विच बैठे अमरे सब दे डिप्टी कमिशनर सरदार गुरुदेव सिंग ब्राड ने क्या यह तो हड़ी बड़ी वड़ी पूल है ओ कदी भी गोड़े नहीं टेकेगा ओ कदी भी आतम समर्पड नहीं करेगा ही विल नाट गिव अप खैर तिन जून नू इस सारा कटना करम जेड़ा सी फौजी हेड़कौार्टर दे विच वाप पर रहा सी ते तिन जून नू कलदीब ब्राड ने बी एस अफ दे डी आई जी सरदार गुरद्याल सिंग पंदेर नू क्या के तुसी बी एस अफ नू को के ओ हर मंदर साब दे उपर जेड़े खाड़कूं दे मोर्चे ने उनना दे उपर कारवाई करन पाव के गोला बारी करन जिस्तों सरदार पंदेर ने इंकार कर देता ते उनना ने क्या के जिनना चिर तक मैंनों लिखती और्डर नहीं मिल दे उनना चिर तक मैं एक आरवाई नहीं कर सकता पावे के इस तो बाद उनना नू बहुत सारी अपने महकमें दी तफ्ष्टीशता सामना मीं करना प्या खैर एक वखरा विशा है तेन जून नू पीटे मोर्चे बनाए सी उनना नू संबाल लिया हमले दे वास्ते टैन गार्ड शबी मदरास बारां बिहार और नौ कमाउं राजमेंट बिलकुल त्यार सी तेन जून नूहीं सब्तों पहिना लेफिनेंट करनल के एस रंदावा आले द्वाले तो हर मंदर साब दे बनाए में हुए सारे मोर्चे दी खुफियार पोट लेके कुल्दीप सिंग ब्राड दे कोल आए उस्तों बाद कैप्टन जिस भीर सिंग रहना एक सिक शर्दालू दे पेश देविच श्री दरबार साब दे अंदर गया और मोर्चे दी खुफिया तौरते जानकारी लेके सारी रणकारी जेडी सी एए हैड़कॉाटर दे विच पहुंच रही सी और एससे हैड़कॉाटर दे विच तेन जून नूँ पच्छमी कमांड दे मुखी के सुंदर जी और गौर्णर देन युक्त किते गए सिलाकार रंजीत सिंग्ध द्यालवी वत्य आ गए और तेन जून यह सारियां फौजी त्यारियां जेडियां सी एं मुकम्मल कर लें गयां दूसरे पास से अंदर जनरल शुबेक सिंग्ध हुनाने में अपनी व्योंत बंदी और जुद नीती दे अंसार सारे मौर्चा नूँ पका कर लिया सुब आशकर पेकर खुद दासता है के जनरल इन जुन दी जेडि सी वो रात पे